Hello dear students, आज हम आपके बीच आए हैं Lt Grade home science को डिस्कस करने, जो ना सिर्फ Lt Grade के लिए होगा बल्कि TGT और PGT के सिलेबस को भी कवर करेगा। Home Science के इंट्रोडक्शन के साथ आज हम अपनी पहली क्लास शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि हमें इसमें क्या-क्या पढ़ना है। जैसा कि आप सबको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, Home Science गृह विज्ञान, इसमें इसकी कितनी शाखाएं हैं, कितनी ब्रांच है जो हम लोगों को पढ़ना है। इसमें टोटली सेवन ब्रांच है Lt Grade में जो हम लोगों को देखना है। नंबर एक पे है गृह प्रबंधन, जिसको इंग्लिश में हम होम मैनेजमेंट भी कहते हैं। नंबर दो पे है प्रसार शिक्षा, एक्सटेंशन एजुकेशन। नंबर तीन पे है वस्त्र विज्ञान, टेक्सटाइल। चौथे पे है पोषण विज्ञान, न्यूट्रिशन साइंस। पॉइंट फाइव पे है बाल विकास, चाइल्ड डेवलपमेंट। और छठे नंबर पे है मानव शरीर क्रिया विज्ञान, ह्यूमन फिजियोलॉजी। और सातवें पे है शोध एवं सांख्यिकी, रिसर्च एंड स्टैटिक्स। तो ये जो सातों टॉपिक हैं, इनमें से जो ऊपर के पांच टॉपिक हैं ये TGT और PGT और Lt Grade, TGT, PGT और Lt Grade तीनों में कॉमन है। और ये जो नीचे के दो, एक ह्यूमन फिजियोलॉजी और एक रिसर्च और स्टैटिक्स, ये दोनों Lt Grade में हैं। किसमें है? Lt Grade में है। ये TGT और PGT में नहीं है। तो ये हम ध्यान रखेंगे। इसके बाद हम अब आगे देखते हैं गृह विज्ञान के बारे में कुछ कुछ बेसिक चीज़ें हम देख लेते हैं, क्योंकि गृह विज्ञान पढ़ना है तो इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन भी हमारे पास रहनी चाहिए। जैसे यहाँ देखते हैं गृह विज्ञान की परिभाषा। गृह विज्ञान वह व्यवहारिक ज्ञान है जो अपने अध्ययनकर्ताओं को सफल पारिवारिक जीवन व्यतीत करने, सामाजिक और आर्थिक समस्याओं को हल करने और सुखमय जीवन यापन की दशाओं का ज्ञान कराता है। अगर इसको हम दूसरी भाषा में कहें तो कह सकते हैं कि गृह विज्ञान में परिवार के सभी सदस्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति और उनके विकास व समृद्धि के बारे में विस्तार से अध्ययन किया जाता है। इस विषय में घर व परिवार से संबंधित सभी आवश्यकताओं जैसे भोजन, वस्त्र, मकान, शरीर, स्वास्थ्य और गृह व्यवस्था तथा गृह सज्जा आदि के सैद्धांतिक नियमों के अनुसार संपन्न किया जाता है ताकि परिवार सुखी और समृद्धिशाली हो। और गृह विज्ञान को अगर कहें तो अलग-अलग जगहों पे, अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे अमेरिका में गृह विज्ञान को क्या कहा जाता है, तो अमेरिका में जो गृह विज्ञान है उसको कहा जाता है अर्थ, गृह अर्थशास्त्र। क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है गृह अर्थशास्त्र।
गृह अर्थशास्त्र, होम इकोनॉमिक्स, होम इकोनॉमिक्स। और इंग्लैंड में इसको घरेलू विज्ञान के नाम से जाना जाता है। इंग्लैंड में इसको घरेलू विज्ञान के नाम से जाना जाता है, डोमेस्टिक साइंस, डोमेस्टिक साइंस। और अपने यहाँ तो इंडिया में जानते हैं कि इसको गृह विज्ञान के नाम से जाना जाता है। इसके बाद हम आगे देखते हैं कि गृह विज्ञान के बारे में लोगों की धारणाएं क्या हैं, गृह विज्ञान के बारे में लोग क्या सोचते हैं। तो चूंकि गृह विज्ञान के प्रति आम लोगों की कुछ ऐसी धारणाएं हैं, प्रचलित हैं, जो गृह विज्ञान के महत्व और उसकी उपयोगिता को कम कर देती हैं, जबकि वास्तविकता ये है कि गृह विज्ञान का महत्व स्वयं इन धारणाओं को अप्रमाणित सिद्ध करता है। जैसे कौन-कौन सी धारणाएं हैं, जैसे ये धारणाएं हैं पॉइंट वन में कि गृह विज्ञान केवल स्त्रियों के लिए है। तो ये धारणाएं बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि गृह विज्ञान केवल स्त्रियों के लिए नहीं है। गृह विज्ञान का जितना उपयोग स्त्रियों के लिए है उतना ही उपयोग पुरुषों के लिए भी है। स्त्री पुरुष से कंधा से कंधा मिलाकर चल रही है और किसी एक से घर नहीं बनता है, घर स्त्री पुरुष दोनों से बनता है। तो इसलिए गृह विज्ञान में स्त्री और पुरुषों दोनों के लिए यह आवश्यक है इसका ज्ञान। तो पहला जो हमारी धारणा है ये गलत हो गई। दूसरी है गृह विज्ञान में एक ही व्यक्ति का नेतृत्व होता है। तो गृह विज्ञान में आपको क्या लगता है कि एक ही व्यक्ति का नेतृत्व होता है? नहीं, गृह विज्ञान में एक ही व्यक्ति नेतृत्व नहीं कर सकता। जब तक कि घर के सारे लोग अगर उसका साथ नहीं देंगे तब तक वो सक्सेस नहीं हो सकता, सफल नहीं हो सकता। इसलिए गृह विज्ञान में हर एक सदस्य का अपना अपना महत्व होता है, हर एक सदस्य अपना अपना नेतृत्व करता है, तब हम गृह व्यवस्था को अच्छे से कर पाते हैं। इसके बाद थर्ड है गृह विज्ञान गृह प्रबंध है। गृह विज्ञान गृह प्रबंध नहीं है। गृह प्रबंध जो है यह एकमात्र पक्ष है किसका? गृह विज्ञान का। यह केवल एकमात्र पक्ष है। गृह विज्ञान बहुत व्यापक है। गृह विज्ञान का एकमात्र पक्ष है गृह प्रबंध। जैसे प्रसार शिक्षा हो गया, जैसे वस्त्र विज्ञान हो गया, ये सब एक पक्ष है। तो वैसे गृह प्रबंध होम मैनेजमेंट भी एक पार्ट है गृह विज्ञान का। तो ये सब धारणाएं गलत हैं जो आम लोगों ने पहले बनाई थी। इसके बाद हम देख लेते हैं कि गृह विज्ञान की प्रकृति क्या है, क्योंकि सबका अपना अपना नेचर होता है, अपना अपना प्रकृति होती है। तो गृह विज्ञान की प्रकृति में है पॉइंट वन में देखिए, गृह विज्ञान सैद्धांतिक, गृह विज्ञान वैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। और अगर गृह विज्ञान वैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है तो जाहिर सी बात है कि ये क्या है? विज्ञान है।
दूसरा पॉइंट, गृह विज्ञान के विभिन्न विषयों में विज्ञान के गुण उपस्थित हैं। जैसे वस्त्र विज्ञान को ही ले लीजिए तो उसके रेशे वगैरह में सब में हम उसका सैद्धांतिक अध्ययन करते हैं, वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं, या पोषण को, न्यूट्रिशन को ही ले लीजिए, उसका भी हम सैद्धांतिक अध्ययन करते हैं। तो जहाँ भी हम सैद्धांतिक या विशिष्ट अध्ययन करते हैं तो वो सब विज्ञान कहलाता है। तो इसलिए गृह विज्ञान के जो विभिन्न विषय हैं, पहलू हैं, उनमें विज्ञान के गुण उपस्थित। इसलिए गृह विज्ञान का नेचर क्या है? यह विज्ञान है। और गृह विज्ञान में कलात्मक गुणों का भी उपयोग किया जाता है। कहाँ कलात्मक गुणों का उपयोग किया जाता है? जैसे खाना बनाने में, कुकिंग में खाना बनाते हैं तो उसका जो पौष्टिक तत्व है उसको हम संरक्षित करते हैं, उसको बचाते हैं कि ताकि खाने में पौष्टिक तत्व नष्ट ना हो जाए। तो यह पक्ष विज्ञान का है। लेकिन खाने को जब हम प्लेट में सजा कर लाते हैं, उसको परोसते हैं, तो जिस कलात्मक ढंग से वो सजाया जाता है वो कला में आ जाता है। तो इसलिए कह सकते हैं हम इसको कि जो गृह विज्ञान हमारा है वह ना ही केवल विज्ञान है, ना ही केवल कला है। वह क्या है? गृह विज्ञान कला और विज्ञान का संगम है। उसमें कला के भी गुण विद्यमान हैं और विज्ञान के भी गुण विद्यमान हैं। तो इसलिए हम कहेंगे कि अगर आ जाता है कभी एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन कि गृह विज्ञान किस प्रकृति का है या गृह विज्ञान की क्या प्रकृति है, तो हम कह देंगे गृह विज्ञान कला और विज्ञान दोनों है। ठीक है, कला कहाँ है? जहाँ पे हम सज्जा करते हैं, डेकोरेट करते हैं, डेकोरेशन करते हैं, वहाँ पे कला है। और जहाँ पे हम उसका सैद्धांतिक अध्ययन करते हैं, वहाँ पे वह विज्ञान है। ठीक है, आगे देखते हैं गृह विज्ञान के उद्देश्य क्या हैं। गृह विज्ञान के उद्देश्य में पॉइंट वन देखिएगा, पारिवारिक जीवन को सरल एवं उत्तम बनाना, ये हो गया। पॉइंट टू में गृह कार्यों में श्रम और समय की बचत करना। तो गृह कार्यों में श्रम और समय की बचत कैसे होगी? जब किसी काम को हम व्यवस्थित तरीके से करेंगे तो हमारा श्रम भी बचेगा और समय भी बचेगा, और हम अच्छे से उसको मतलब अच्छी गुणवत्ता का भी हम उसको काम को कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट में है शरीर रचना और स्वास्थ्य संबंधित ज्ञान प्रदान करना। जो गृह विज्ञान होता है, जो गृह विज्ञान के जो पढ़ने वाले होते हैं, उन्हें शरीर रचना के बारे में, शरीर किस चीज़ का बना है, इसकी फंक्शनिंग कैसे, ये कार्य कैसे करता है, इसमें कितने अंग तंत्र हैं। जैसे शरीर रचना में हम पढ़ेंगे, जैसे शरीर हमारी कोशिका से बनी होती, सबसे छोटी इकाई क्या होती है? कोशिका। कोशिका जो होती है, कई कोशिकाएं मिलकर क्या बनाती हैं? ऊतक बनाती हैं। और कई ऊतक मिलाकर क्या बनाते हैं? अंग तंत्र बनाते हैं।
और कई अंग तंत्र मिलकर एक शरीर का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से हम पार्ट बाय पार्ट अध्ययन करेंगे, कोशिका का, ऊतक का, अंग तंत्र का, फिर शरीर का। तो ये सब शरीर रचना में आ जाएगा। और स्वास्थ्य, शरीर रचना के बाद स्वास्थ्य की कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, किससे होते हैं, उनका उपचार कैसे किया जाता है, उनसे बचाव कैसे किया जाता है, इन सब का ज्ञान गृह विज्ञान में प्राप्त होता है या प्रदान किया जाता है। थर्ड पॉइंट में है मा, फोर्थ पॉइंट में है मातृकला एवं शिशु पालन का ज्ञान। तो मातृकला जैसे माता अपने बच्चों की देखरेख कैसे करती है, वो किन अवस्थाओं से होकर गुजरते हैं, उनका पालन पोषण कैसे किया जाता है, ये सारा चीज़ का ज्ञान गृह विज्ञान में कराया जाता है। इसके बाद है आय व्यय में संतुलन, हम कहाँ कितना पैसा खर्च कर रहे हैं और कितनी हमारी आमदनी है, कितना पैसा आ रहा है, इन सब में संतुलन स्थापित करना ही इसका गृह विज्ञान का उद्देश्य। क्योंकि जब हमारे आय व्यय का संतुलन बिगड़ जाएगा, मान लेते हैं कि हमारे घर में आमदनी कम हो रही है और हम व्यय ज़्यादा कर रहे हैं, तो संतुलन बिगड़ जाएगा, फिर जीवन यापन बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसके बाद छठे पॉइंट में है क्रय क्रय विक्रय एवं बचत का ज्ञान प्राप्त करना। तो क्रय विक्रय जैसे सब लोग जानते हैं कि आजकल जितनी भी वस्तुएं हैं सब हम मार्केट से ही खरीद कर लाते हैं, तो उसका क्रय विक्रय करने में कि कितने में हमें खरीदना चाहिए, कितने में बेचना चाहिए, कैसे लेना चाहिए जिससे सही तरीके से बजट बना रहे, इन सब का ज्ञान भी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद वस्त्रों के बारे में पूर्ण ज्ञान देना। जो गृह विज्ञान है इसमें हम वस्त्र का एक पूरा यूनिट ही है, एक पार्ट ही है जिसको हम टेक्सटाइल कहते हैं, उसके बारे में विशेष अध्ययन किया जाता है। जैसे ये तो शरीर के बारे में हो गया, कोशिका, ऊतक, अंग तंत्र, तो ऐसे वस्त्र के बारे में हम पढ़ते हैं, वस्त्र के बारे में हम देखते हैं। तो वस्त्र की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो क्या होती है, वो रेशा होती है। और रेशा से कपड़ा कैसे बनता है ये हम देखते हैं। जैसे वस्त्र में सबसे छोटी इकाई क्या होती है, रेशा होती है। रेशे से क्या बनता है, धागा बनता है। धागे से क्या बनता है, कपड़ा बनता है। और फिर कपड़े से क्या बनता है, पहनने योग्य कपड़ा, पहनने योग्य कपड़ा, पहनने योग्य कपड़ा या वस्त्र। ठीक है, तो ये जो रेशा है, ये जैसे कोशिका सबसे छोटी इकाई थी, वैसे ये रेशा हमारे वस्त्र की सबसे छोटी इकाई है। रेशे से फिर धागा बनता है, इसकी कताई होती है, कताई से धागा बनता है, धागे की बुनाई होती है, बुनाई से फिर कपड़ा बनता है। कपड़ा कौन सा कपड़ा जो थान में हम देखते हैं, खरीदने जाते हैं, तो वो वाला कपड़ा हो गया। फिर कपड़े से पहनने योग्य कपड़ा का निर्माण होता है। तो यहाँ तक की प्रोसेस वस्त्र निर्माण, और इसके बाद वस्त्र का रख रखाव, उस पे जो दाग धब्बे लग जाते हैं उसको किस केमिकल से छुड़ाते हैं, कैसे छुड़ाते हैं, इन सब का अध्ययन हम वस्त्र विज्ञान में, टेक्सटाइल में करते हैं तो वस्त्रों के बारे में पूर्ण जानकारी वहाँ से हो जाती है। और आठवें पॉइंट में है गृह परिचर्या और प्राथमिक चिकित्सा का ज्ञान। गृह विज्ञान में तो ये जाहिर सी बात है कि अगर जो भी गृह विज्ञान का जानकारी रखेगा तो प्राथमिक चिकित्सा के बारे में उसको जानना ज़रूरी है, क्योंकि घर में क्या होता है, कभी-कभी छोटी-मोटी दुर्घटनाएं हो जाती हैं, चोट लग जाती है, कहीं बच्चा गिर गया, कहीं किसी, तो उसको तुरंत तो डॉक्टर मिलता नहीं है। तो डॉक्टर तक पहुंचने से पहले जो भी उपचार किए जाते हैं, उसको पट्टी बांधा जाता है या जो भी देखभाल की जाती है, उसको हम प्राथमिक चिकित्सा के नाम से जानते हैं। तो इस सब का भी, प्राथमिक चिकित्सा का भी ज्ञान गृह विज्ञान का उद्देश्य होता है, इसमें कराया जाता है। अब आगे हम देखते हैं इसका महत्व क्या-क्या है। तो गृह विज्ञान के महत्व में पहला पॉइंट है कि परिवार के लिए महत्व, क्योंकि गृह विज्ञान तो समझिए कि गृह विज्ञान के बिना कुछ है ही नहीं है। हर कोई का एक घर होता है, घर में रहता है और घर में जो सबसे बेसिक उसकी आवश्यकता होती है वो रोटी, कपड़ा, मकान होता है। तो उसके बारे में उसे जानकारी रखनी ही चाहिए। तो पहला तो हो गया परिवार के लिए महत्व, क्योंकि परिवार में कई सदस्य होते हैं, उनके बीच में आपसी सामंजस्य कैसे बैठाना है, कैसे उन्हें खिलाना पिलाना है, कैसे उनका सत्कार करना है, ये सारी चीज़ें। फिर उसके बाद परिवार के बाद सेकेंड पॉइंट पे आ गया समुदाय के लिए इसका महत्व, क्योंकि जब कोई अच्छा परिवार होगा, आपस में वो अच्छे से मिलजुल कर रहेंगे, तभी तो वो पड़ोसियों की हेल्प कर पाएंगे, दूसरे को किसी चीज़ के बारे में बता पाएंगे, उनको जागरूक कर पा, पाएंगे, समझा पाएंगे। तो इसलिए हो गया समुदाय के लिए महत्व। और समुदाय के बाद फिर समाज और राष्ट्र। समाज और राष्ट्र, देश तो सब सर्वोपरि होता है। अब जब अपने लिए इंसान अपने समुदाय के लिए, अपने घर के लिए अच्छा कर पाएगा तो जाहिर सी बात है वो राष्ट्र के लिए भी बहुत कुछ कर सकता है। उसके बाद इसका महत्व किस क्षेत्र में है? व्यावसायिक क्षेत्र में गृह विज्ञान का महत्व। तो व्यावसायिक क्षेत्र में कई पॉइंट हैं, जैसे पहला आहार सलाहकार, जो डाइटिशियन होते हैं वो अच्छा बिजनेस कर लेते हैं, तो आहार सलाहकार के रूप में। ऑप्शन बी में, नंबर बी में है गृह विज्ञान की शिक्षिका के रूप में, सी में है पाक शास्त्र का शिक्षण, डी में हस्तकला संबंधी वस्तुएं बनाकर, हस्तकला जैसे हाथ से बनाई कढ़ाई, सिलाई, बुनाई आदि वस्तुएं या जो मिट्टी के बर्तन वगैरह बनते हैं, ये सब हस्तकला में आ जाता है। तो हस्तकला संबंधी वस्तुएं बनाकर, बुटीक चलाकर, आजकल जान ही रहे होंगे बुटीक में अच्छे अच्छे वस्त्र, डिज़ाइनदार कपड़े वगैरह सिले जाते हैं, तो वो भी उस तरह का भी बिजनेस किया जा सकता है। आंगनबाड़ी शिक्षिका के रूप में जैसे जो जानकारी देना और बताना, जागरूकता फैलाना आंगनबाड़ी शिक्षिका के रूप में, और गृह व्यवस्था और गृह सज्जा सलाहकार के रूप में, तो घर में कैसे मैनेजमेंट करना है और उसका डेकोरेशन कैसे करना है, ये सब गृह विज्ञान के व्यावसायिक क्षेत्र से संबंधित हैं। आगे हम देखते हैं इसके गृह विज्ञान से लाभ क्या क्या हैं? तो गृह विज्ञान से लाभ क्या क्या हैं? पहला तो ये है कि परिवार के सदस्यों को पौष्टिक भोजन प्रदान करना। जो भी गृह विज्ञान का जिसे भी ज्ञान होगा तो ज़ाहिर सी बात है वो कैसा भोजन बनाएगा, पौष्टिक भोजन बनाएगा, क्योंकि उसकी पौष्टिकता का ख्याल वो पहले रखेगा, फिर बाद में उसको डेकोरेट भी करे, करेगा और उसके स्वाद को भी ध्यान में रखेगा। और दूसरे पॉइंट में है सुव्यवस्थित कार्य करना। और तीसरे में है उत्तम अर्थव्यवस्था। गृह विज्ञान का जिसको भी जानकारी होगा तो वह आय व्यय का संतुलन कर सकता है। आय व्यय का संतुलन हम पीछे देखे थे, आय व्यय का संतुलन कर सकता है, अच्छा बजट तैयार कर सकता है। ठीक है, तो जब ये सब वो कर लेगा तो इसका मतलब है कि उत्तम अर्थव्यवस्था बना सकता है। इसके बाद बच्चों का विकास वह अच्छे से कर सकता है, गर्भावस्था से लेकर वयस्क अवस्था तक बच्चों का पूरा उसके बारे में कितनी अवस्थाएं होती हैं, कैसे कैसे सब पढ़ाया जाता है, तो वो अच्छे से बच्चों का विकास कर सकता है और घर को स्वच्छ और सुसज्जित कर सकता है, जिससे देखने में अच्छा लगे, लोग आकर्षित हों। और परिवार के सदस्यों की उचित देखभाल भी कर सकता है, क्योंकि जब उसे प्राथमिक चिकित्सा का ज्ञान रहेगा, रिश्तों में सामंजस्य बैठाने का ज्ञान रहेगा, तो वो परिवार के सदस्यों की भी उचित देखभाल कर सकता है। और पॉइंट सेवन में है कपड़ों की सिलाई, कढ़ाई, रख रखाव का ज्ञान देना। और वस्त्र के बारे में तो बताइए कि वस्त्र टेक्सटाइल में सब चीज़ों का ज्ञान करा, अध्ययन करते हैं तो सब चीज़ों का ज्ञान कराया जाता है। तो ये तो कुछ बहुत मतलब कम ही पॉइंट थे जो आपको देखने को मिले। इससे अलावा और बहुत से हैं, मतलब जिधर भी आप देखिए आपके चारों ओर गृह विज्ञान से समझिए घिरे हुए हैं। तो जहाँ भी देखिए, जैसे वस्त्र हम पहने हैं इसमें भी गृह विज्ञान है, हम खाना खाते हैं उसमें भी गृह विज्ञान है। तो हर जगह हम घिरे हुए हैं कि किसको कैसे सजाना है, हमारे चारों ओर किसको कौन सा सही जगह पे रखा है, कौन सा गलत जगह पे रखा है, डेकोरेशन, ये सब गृह विज्ञान के अंतर्गत। तो गृह विज्ञान बहुत व्यापक है, हम धीरे धीरे टॉपिक वाइज एक एक करके इसको देखेंगे। आज तो हमारा सिर्फ इंट्रोडक्शन था, आज इतना ही, धन्यवाद। इसके आगे हम टॉपिक वाइज टॉपिक आगे देखेंगे।